हाय दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel competitive Gurukul में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Bihar Civil Court क्लर्क के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, और इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपके क्लर्क के एग्जाम हो, चाहे पियोन के हो और चाहे स्टेनो के हो, इसी प्रकार के maths के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा-, जाएंगे। और इसके पहले हमने दो वीडियो और लाया है, सेट वन और सेट टू, और ये जो है आपका maths के सेट थ्री है। ठीक है, maths का क्या है, सेट थ्री है। तो चलिए कुछ बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Bihar Civil Court क्लर्क से रिलेटेड और स्टेनो से रिलेटेड और पियोन की अगर आप तैयारी करें तो उससे रिलेटेड सभी वीडियोस आपके लिए उपलब्ध कराए जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, दो मेजों तथा तीन कुर्सियों का मूल्य जो है पाँच हज़ार छः सौ रुपये दिया हुआ है। दो मेज है, दो टेबल है और तीन कुर्सियां हैं। देखिए, दो table plus three chair, three chair है, इसका प्राइस कितना दे दिया है आपका, फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड दे दिया है प्राइस। ठीक है, आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है छह मेजों तथा नौ कुर्सियों का मूल्य क्या होगा। क्या पूछा, छह टेबल प्लस नौ कुर्सियों का प्राइस क्या होगा। तो आप एक चीज देख रहे होंगे फ्रेंड्स, यहाँ दो टेबल है और यहाँ तीन चेयर है। अगर इसको अगर हम दुगना कर दें, इसको अगर दुगना कर दें, गुने दो कर दें, तो आपका छह टेबल आ, गुने सॉरी तीन कर दें तो ये आपका क्या आ जाएगा, छह टेबल आ जाएगा और यहाँ नौ चेयर आ जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार आप यहाँ क्या कीजिएगा, आप इसको तिगुना कर दीजिएगा तो आपका इसका वैल्यू निकल जाएगा। तो थ्री गुने दो क्या हो गया, छह टेबल हो गया, थ्री गुने तीन हो गया नौ चेयर। इसका वैल्यू कितना आ गया, three zero zero, three zero zero, छः तिया अठारह के आठ, पाँच तिया पंद्रह, सोलह। तो इसका कितना आंसर हो गया, सोलह हज़ार आठ सौ। क्या छः टेबल और नौ चेयर का क्या हो गया, दाम हो गया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पांच क्रमिक संख्याओं का औसत दे दिया है, क्या है, सात है। क्या दे दिया, पांच क्रमिक संख्याओं का औसत। क्रमिक है मीन्स लगातार संख्या, लगातार पांच संख्या है जिसका औसत क्या दे दिया, सात है। सबसे प-, बड़ी संख्या क्या होगी, सबसे बड़ी संख्या पूछ रहा है। जब औसत दे दिया है मतलब औसत में क्या होता है, बीच का मान होता है। ठीक है, इसे अगर प्रोसेस से बनाने जाएंगे तो प्रोसेस से टाइम लगेगा। जैसे पहला अगर मान लेंगे एक्स, तो दूसरा हो जाएगा एक्स प्लस वन, तीसरा हो जाएगा एक्स प्लस टू, चौथा हो जाएगा आपका एक्स प्लस फोर, ठीक है, पांचवा क्या हो जाएगा एक्स प्लस फाइव। लेकिन इसमें ना थोड़ा टाइम लगेगा आपको, टाइम टेकन होगा, और फिर सबको ऐड करें क्या होगा, इक्वल्स टू क्या करना पड़ेगा, सात गुने पै-, पा-, सात गुने पाँच करना होगा। तो वैसे हम लोग नहीं जाएंगे, हम लोग सिंपल प्रोसेस से जाएंगे। औसत दे दिया है कितना, पांच संख्याओं का सात दे दिया है, तो औसत मतलब बीच का, बीच का हम लिख दिया क्या, सात लिख दिए। तो लगातार है तो सात के बाद क्या आएगा, आठ आएगा, उसके बाद क्या आएगा, नौ आएगा, इसके पहले क्या आया छः, और इसके पहले क्या आया पाँच। तो यही पांच संख्याएं हैं। ठीक है, लगातार पांच संख्याएं हैं जिसका औसत सात हो गया। तो आपसे क्या पूछ रहा है, सबसे बड़ी संख्या क्या है, क्या पूछा, सबसे बड़ी संख्या क्या है। तो सबसे बड़ी संख्या यहाँ क्या है, नौ। इसका आंसर क्या हो जाएगा, नौ इज द राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल के द्वारा टेलीग्राम पे एक टेस्ट सीरीज स्टार्ट किया गया है। लास्ट में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, मात्र दो सौ रुपये में आपके प्रीलिम्स तक की तैयारी करवाई जाएगी। आपको कैसे जुड़ना है, क्या-क्या उसमें होगा, सब मैंने, मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, आप देख सकते हैं, सोलह आदमी है, किसी कार्य को क्या करता है, बारह दिनों में पूरा करता है। सोलह मैन है, किसी कार्य को बारह दिन में कर सकते हैं, तो कितने दिनों में उसी कार्य को चौबीस आदमी पूरा कर सकेंगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको यहाँ याद रखना है एम डी एच का formula, M one D one H one वाला फॉर्मूला, ठीक है, इक्वल्स टू क्या होता है, एम टू डी टू और एच टू, ठीक है। ये क्या होता है, man days hour, man days hour, इसके सिवा जो भी आता है ना वो बटे में चला जाता है। तो क्या दिया है, सोलह आदमी, तो यहाँ लिखेंगे सोलह आदमी गुने किसी कार्य को बारह दिन में, तो यहाँ लिख दिए बारह दिन में, ठीक है। अब क्या पूछा, पूरा कर सकते हैं, तो कितने दिनों में उसी कार्य को चौबीस आदमी करेंगे, तो मैन क्या हो गया चौबीस, और कितने दिनों में आपको नहीं पता है, डी टू रहने देंगे, ठीक है। अब देखिए काटते हैं, बारह से काटेंगे कितना बार में, दो बार में गया, और दो से काटेंगे कितना बार में, आठ बार में, तो आंसर कितना आ गया, तो चौबीस आदमी कितने दिन में कंप्लीट करेंगे, आठ दिन में आपका कार्य को क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। सुनील और अनिल की वर्तमान आयु क्रमशः कितना है, सात अनुपात आठ दे दिया है। क्या दे दिया है, सुनील और अनिल का वर्तमान आयु क्या दे दिया है, सात अनुपात आठ, पर सेवन एक्स मान लेते हैं और एक क्या मान लेते हैं, एट एक्स मान लेते हैं, कोई दिक्कत। आगे क्या कह रहा है, यदि चार वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात क्रमशः कितना था, पांच अनुपात चार छः, तो चार वर्ष पहले बोल रहा है, तो सुनील का आयु क्या हो गया, सेवन एक्स माइनस फोर, उसी प्रकार चार घटा दिए, ठीक है। वर्तमान आयु अगर सेवन एक्स है तो उसमें चार चल चार वर्ष पहले बोला तो चार वर्ष क्या करेंगे, घटा देंगे। फिर उसी प्रकार अनिल का क्या है, एट एक्स था, तो इसमें भी क्या कर देंगे, माइनस फोर कर देंगे। अब दोनों किसका अनुपात में आ गया, पांच अनुपात छः में आ गया, ठीक है। अब इसे हम क्रॉस कर लेते हैं, कैलकुलेशन कर लेते हैं, जो आएगा वही आंसर हो जाएगा। छः सते बयालीस एक्स हो गया और माइनस ट्वेंटी फोर बराबर क्या हो गया, आठ पच्चीस चालीस एक्स माइनस ट्वेंटी, ठीक है। अब क्या करेंगे आप, फोर्टी को इधर ले आते हैं तो क्या बचा, टू एक्स बच गया, और इधर चला गया तो ये बच गया फोर, तो एक्स बराबर क्या आ गया, एक्स बराबर दो आ गया, ठीक है। तो वर्तमान आयु किसका पूछ रहा है, अनिल की वर्तमान आयु कितनी होगी, अनिल क्या है, एट एक्स है, तो एट एक्स हो जाएगा वर्तमान आयु, एट इंटू क्या आया, एक्स का वैल्यू टू आया, तो टू बैठा दीजिए, आठ दूनी सोलह, सोलह क्या हो गया, अनिल का वर्तमान आयु हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इस प्रकार से आपके लिए डेली सीरीज आएगा, मैथ्स रीजनिंग हो, कंप्यूटर हो, जीके हो, इस तरीके से आपका क्वेश्चंस आएगा जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया। और इसी प्रकार के क्वेश्चन बिहार के कोई भी एग्जाम होना, इसी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चंस नहीं आते हैं। जो मैं बताऊंगा बस उसी को पढ़ के जाना है। आपके मैथ्स के क्वेश्चन बिहार एसएससी भी हो, Bihar Civil Court हो, बिहार दरोगा हो, चाहे बीपीएससी हो, सब में इसी प्रकार के क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। एक संख्या की एक तिहाई की तीन चौथाई तीस है। क्या कह रहा है, एक संख्या के एक तिहाई का तीन चौथाई क्या है, तीस है। तो कोई संख्या मान लेते हैं फ्रेंड्स, एक्स मान लेते हैं वो संख्या है, ठीक है, उसका क्या कहा एक तिहाई, तो वन बटा थर्ड का क्या कहा तीन चौथाई, थ्री बाई फोर कितना है आपका तीस दिया हुआ है, ठीक है। तो पूछ रहा है वो संख्या क्या है, तो यहां से तीन से तीन कट गया, अब x बटा फोर बराबर क्या आ गया तीस आ गया, तो x बराबर क्या आ गया आपका 120 आ गया, यही वो संख्या हो गई, 120 इज द राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो कि बेहद इंपॉर्टेंट थे। अब चलिए मैं आपको जो बताने वाला हूं वो समझिए, ठीक है। आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया ऑफर है Bihar civil court clerk steno, और अगर आप पियोन की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक टेली, टेलीग्राम का ग्रुप स्टार्ट किया गया है, आ, Bihar Civil Court क्लर्क हो चाहे पियोन हो चाहे आपका स्टेनोग्राफर की तैयारी करनी हो, तो टारगेट बैच स्टार्ट किया जा रहा है 2022-23 का, 23 के लिए, ठीक है। डेली आपको क्या टास्क रहेगा, डेली आपको टेस्ट मिलेगा, टारगेट बेस्ड रहेगा, आपको दे दिया जाएगा कि क्या से क्या पढ़ के रखना है, पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पे, उस पर आपको क्या करना है, उस पर आपको पढ़ के रखना है और डेली आपके तीन से चार टेस्ट ऑर्गेनाइज किए जाएंगे। साथ ही साथ आपको क्या मिलेगा, पीडीएफ मिलेंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ हो जि, जिनका रोल रहेगा आपको एग्जाम को क्रैक करने में। टोटल प्रीवियस ईयर पैटर्न को भी हम लोग देखेंगे, एनालाइज किया है हमने, और उस हिसाब से हम लोग इस जो टारगेट बैच ग्रुप है उसमें हम लोग मेहनत करेंगे और आपका रिजल्ट निकलवाएंगे, ठीक है। वीडियोस भी आएगा आपके maths रीजनिंग से रिलेटेड, कंप्यूटर से रिलेटेड, और जो भी इंपॉर्टेंट जो चैप्टर्स है जिनके आने की संभावना रहेगी उससे रिलेटेड वीडियोस आएंगे। अब देखिए ये जो टारगेट बैच बनाया जा रहा है इसमें कौन-कौन किनका किनका गाइडेंस रहेगा, तो सबसे पहले रामेश्वर भारती सर हैं जो कि हमारे सचिवालय सहायक हैं, जो मुख्यमंत्री कार्यालय में कार्यरत हैं, उनका गाइडलाइंस रहेगा कि कैसे आपको तैयारी करवा करना है। सुरभि स्नेह मैम है जो कि सिविल कोर्ट क्लर्क हैं, क्लर्क निकाल चुकी हैं इवन, तो वो भी बताएंगे कैसे आप तैयारी करें कि आपका क्लर्क निकल सके। और साथ ही साथ देखिए दीपिका कुमारी मैम है जो कि स्टेनोग्राफर हैं, उनसे भी गाइड, उनका भी गाइडेंस रहेगा कि कैसे आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं हूं आपके लिए maths और रीजनिंग के लिए, और साथ में इंग्लिश का भी कॉन्सेप्ट आपको दूंगा, ठीक है। और नवीन सैनी जी हैं जो कि सैनी टेस्ट सीरीज के फाउंडर हैं, ठीक है। तो ये सब का गाइडेंस रहेगा और ये सब मिलके आपको तैयारी करवाएंगे Bihar Civil Court क्लर्क का, और जिसमें आपको टेस्ट भी चलेगा और सब कुछ चलेगा। मात्र आपका जो है इसमें दो सौ रुपया लग रहा है आपके प्री के एग्जाम तक, मात्र दो सौ है। फिर आपका जल्दी ही आपका क्या हो जाएगा, ये फीस जो है बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट आपको क्या करना है, eight five four one eight five six seven five four, अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए इस पे कॉल कर सकते हैं, आपका डायरेक्टली मुझसे बात होगा। इस पे आप पेमेंट कीजिए और आपको टेलीग्राम का जो पेड ग्रुप है उसमें आपको क्या किया जाएगा, ऐड किया जाएगा। और ज-, जल्दी ही तीन से चार दिन में आपका क्या होगा, टेस्ट आपका स्टार्ट हो जाएगा, ऑर्गेनाइज स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि कोई भी तैयारी करना हो ना फ्रेंड्स, तो एडमिट कार्ड का आपको इंतजार नहीं करना या डेट फाइनल हो उसका इंतजार नहीं करना, एग्जाम तो होना ही है। तो पहले से तैयारी में लग जाना है कि आपका फर्स्ट टाइम में क्या हो, फर्स्ट अटेम्प्ट में आपका एग्जाम निकल जाए। तो मैं फिर से आपको नंबर दे रहा हूँ eight five four one eight five six seven five four, जिसको भी जुड़ना है वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं।